एलो बच्चो आज मैं आपको कक्षा चटी जिसका विशे है गनित इसकी वॉक्षिट नंबर 38 समझाओंगी जिसकी डेट है में पास 23rd February 2021 आज की वॉक्षिट में हम क्या रिवाइस करने वाले हैं पुनांको का योग यह हम यहाँ पर रिवाइस करने वाले हैं चले देखते हैं यहाँ पर क्या है देखो यहां लिखा है जब हमारे पास दो धनात्मक पुनांक हों तो हम उन्हें जोडते हैं कहना है अगर दो धनात्मक पुनांक है जैसे की एक इनोंने प्लस का 4 लिया एक प्लस का 5 लिया अब दोनों को जोडना है तो देखो बीच में प प्लस का नाई नहीं होता है प्लस का 9 का मतलब भी प्लस का नहीं होता है ठीक है na छलिए दूसरा देखते हैं क्या है हम तब बहुते हैं जब दो त्रेनात्मक पुनांक है, हम तब भी जोड सकते हैं उनको, लेकिन जो हमारा आंसर आएगा ना, उसमें बस हम माइनस का साइन लगा देंगे, कैसे? जैसे नों नहीं हाँ पर एक उदारन ये दे रखा है, तो देखो को यह भी त्रिनात्मक है यह भी त्रिनात्मक है जोड़ें कैसे आप रसा करो जु cet दोरों का माइश 在 उसको बाहर लिख दो बाकि यह टू प्लस वन यह लिख दो ठर्ली हो गया बहर का माइश हो अगे न In-सर में ठर्वाव का माइश में को देखकर घटाना चाहिए परंतों उत्तर के साथ वही चिन लगाएंगे जो बड़ी संख्या के साथ लगा है अब यहाँ पर क्या क्या करें अभी तक हम एक फिर दोनों थीनात्मक पॉरांग को जोरना सिखा आप अगर दोनों का एक एक में ले लूँ एक। धनात्मक ऐसा, यह दिख रहाँ आपको, तो हमेशा यहाँ पर माइनस का साइन आएगा, हमेशा, प्लस और माइनस के बीच में अगर हमार को एक साइन लगाना है, वह हमेशा माइनस का आएगा, ठीक है, अब देखाऊ, सैवन मैं से मैं आपको बोलूं, फोर को घटा हो, तो आप बहु क्षोटा साइन हटा दू अब इसको कैसे घटा यह जैसे हम बड़े में से चोटा खटाते ना वैसी घटा देते हैं तो 7 में से 4 घटाया तो तीन ही आएगा बस एक छोटी लेकिन अगर यह बड़े नंबर आए तो यह थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी तो यह कंसेप्ट ज्यादा असान है आप इसको क्या करो प्लस माइनस हमेशा याद रखो माइनस होता है और एक चीज़ और ध्यान रखने है बस कि छोटे में से जब भी बरा नंबर हम घटाएंगे तो आंसर तो वह यह आएगा जो हम नॉर्मली माइनस करते हैं जैसा बस आगे साइन माइनस का लग चाहेगा ठीक है चलिए अब एक और चीज़ कहरें संख्या यूग फाइव और माइनस फाइव में संख्याओं को जोड़ने पर शूनने प्राप्त हो तो यह संख्या होती क्या है यह योजय प्रतिलों संख्या कहलाती है तो योजय प्रतिलों में आपको करना क्या है अगर प्लस का नंबर दे रखा है तो उसका योजय प्रतिलों माइनस का होगा जैसे की प्लस का थ्री इसका योजय प्रतिलों माइनस थ्री होगा अब मैं कह योजय प्रतिलोम प्लस का 4 होगा, उल्टा करना है, बस साइन पलटना है, ठीक है, चलिए, कुछ कोशन्स दे रखे हैं, वो देख लेते हैं, असान असान से कोशन्स है, कहारा है, निमलिकित का योग ज्यात कीज़े, आपको योग निकाल ला है, पहले में आपसे हां कहारा है, 7 और माइनस 7, ये तो वही हो गया, योजय प्रतिलोम, तो जब दोनों को जोडते हैं, तो क्या हमार पर 0, तो ये तो सीधर 0 आगया, ठीक है न, अब उसके बाद अगर हम दूसरा देखें, तो कहारा है, 5 प्लस यहां माइनस 12 है, अब देखो, अब भी मैने आपको बताया था, कि अगर प्लस और माइनस एक साथ हो, हमेशा आपको माइनस लिखना है, अब यहां तो फिर संक्या को हम घटाते हैं, तो माइनस का साइन लगाते हैं, ठीक है, चलिए उसके बाद थर्ड देखते हैं, माइनस 9 है, 8 प्लस 5 है, तो माइनस 9 इन दोनों को जोरूंगी, तो मेरा 13 आजएगा, तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकते हूं, 13 माइनस 9, एक ही तो बात है, 13 तो अ मैंस 12 प्लस मैंस 12, दो त्रिन आत्मक को जोर नहीं, तो माइनस बाहर ले लेते हैं, इन दोनों को अंदर छोर देते हैं, जोर देते हैं, तो यह आगल मैनस का 24, ऐसा भी हमने उपड एक उधारन भी किया है, किया आ हमने उधारन, चलिए, उसके बाद फॉर्थ भी हो गया, लास्ट फिफ्ट और देखते हैं है माइनस वन माइनस लेवन माइनस टेन तीनों ही माइनस के हैं तो ऐसा करते हैं माइनस को भार ले लेते हैं और अंदर इन तीनों को प्लस का करके लिख देते ठीक है नहीं ठीक है और माइनस 124 का योग ग्याद कीज़ें. अब आपको योग निकालने हैं. किन-किन का? कोशन 2 यहां करते हैं. 125 इसमें जोड़ना की स्कोर माइनस के 124 को. तो अब भी मैंने आपको बताया था, प्लस और माइनस हो, तो हमेशा माइनस लगता है. माइनस कर दो, लो आपका आंसर आगया 1. ठीक है, यह कोशन 1 था. ठीक है न? चलिए. कह रहें, 3 का योग प्रतिलोम ग्याद कीज़ें. तो अगर प्लस होता है, तो योग प्रतिलोम माइनस का आएगा, अगर माइनस होता है, तो योग प्रतिलोम प्लस का आजाएगा. ठीक है? तो हम यहाँ पर कर लेते हैं. तो 3 का योग प्रतिलोम, कितना हैगा? माइनस 3. ठीक है? कोशन 4 में भी यह कह रहें, माइनस 4 का योग प्रतिलोम ग्याद कीज़ें. तो माइनस 4 का निकाल देते हैं तो क्या आजाएगा प्लस का 4 आजाएगा जो माइनस है वो प्लस हो जाएगा जो प्लस है वो माइनस हो जाएगा ठीक है चलिए question number 5 में कह रहा है इन सब का क्या करना है योग ज्याट करना है तो चलो यहाँ पर करते हैं अब question 5 करने से पहले मैं आपको यहाँ पर जल्दी से एक homework question दे देती हूँ जो जिसका answer आप मुझे comment करके बताने वाले हो ठीक है इससे आपकी worksheet एक बार और अच्छे से revise हो जाएगी तो दो question दूँगी छोटे छोटे से एक तो आपको योजे प्रतिलोम बताना है ठीक है अब वो किसका बताना है माइनस 6 का तूसरा आपको योग बताना है योग किसका बताऊगी आप 125 प्लस ब्रैकिट में माइनस का 25 तो देको बहुत असान असान से question दीए तो comment करके आप बताईएगा जरूर कि इसके answer क्या आए और वीडियो अच्छी लगी तो आप उसको like भी करतीज़ेगा ठीक है चलिए last question जल्दी से कर लेते है क्याना है minus 7 plus minus 8 plus minus 15 plus 13 का योग बताना है तो लिख देते हैं है पहले ना मैंने question ही उतार लिया उपर से यहां से यह वाला same है अब देखो यह तीनों ही minus के मैंने ऐसा किया कि न माइनस बहार ले लिया और इन तीनों को अंदर plus का लिख दिया ठीक है और यह plus का 30 तो ऐसी है इसको ऐसी छोड दिया तो इन तीनों को जब जोड़ा है तो मेरा 30 आगया यह plus का 30 ऐसी है आगे वाला minus ऐसी है अब यह तो फिर योजे प्रतिलों बन गए एक plus का एक minus का है तो इनका answer क्या आता है 0 तो answer आगया 0 ठीक है तो यह थी हमार पास छोटी सी वरक्षीट जिसमें हमने आज 5 कोशन की प्लस 2 कोशन हमने यह आपर homework के लिए भी लिए जो आप मुझे comment करके बताने वाले है ठीक है ना चलिए अब वरक्षीट नमबर कौन सी आपकी 39 वो हम अपनी next वीडियो में करेंगे तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे like जरूर कीजेगा और मेरे चैनल को subscribe कीजेगा Thank you